नमस्कार and welcome to NEET biology. Now हम देखते हैं Class reptilia, जिसको Reptiles बोलते हैं। ये वर्ड कहाँ से आया? ये Latin वर्ड reptum, जिसका मतलब होता है टू creep और crawl. creep और crawl जो है वो वे ऑफ locomotion है, घसीट घसीट के चलना जैसे, तो इस वजह से इनका नाम Reptilia पड़ गया। ठीक, अब आइए देखते हैं ये Reptiles बिलोंग किससे करते हैं। तो इनका किंगडम जो है वो एनिमलिया होगा, फाइलम जो है वो कोडेटा होगा, और जो सब फाइलम होगा वो क्या है, वर्टिब्रेटा। और जो इनकी सुपर क्लास होगी वो क्या होगी, टेट्रापोडा। और क्लास आपको पता ही है Reptilia होगी। अब जिनको कंफ्यूजन हो रहा है यार किंगडम फाइलम तो ठीक था, ये सब फाइलम सुपर क्लास क्या है, तो उनके लिए एक बार मैं फ्लो चार्ट बना देता हूं तो आप अच्छे से समझ जाओगे। जैसे फाइलम कोडेटा है, ये सब फाइलम में डिवाइड हुआ कौन कौन से में, यूरोकोडेटा, सिफेलोकोडेटा और वर्टिब्रेटा। यूरोकोडेटा, सिफेलोकोडेटा जो है ये प्रोकोडेटा है, और वर्टिब्रेटा में जो था नोटोकोड जो था वो वर्टिब्रल कॉलम में रिप्लेस हो गया। तो ये जो है वर्टिब्रेटा ये सब फाइलम है। फिर जो वर्टिब्रेटा का भी जो हुआ वो डिवीजन हुआ, दो डिवीजन हुआ, एग्नेथा और गनेथोस्टोमा। एग्नेथा और गनेथोस्टोमा किस बेसिस पे वर्टिब्रेटा का डिवीजन हुआ, किसमें जॉ प्रेजेंट है, किसमें जॉ एब्सेंट है। तो अग्नेथा में वो एनिमल आए जिनमें जॉ एब्सेंट थी, और गनेथोस्टोमा में वो एनिमल आए जिसमें जॉ जो है वो प्रेजेंट थी। अब एग्नेथा में सिर्फ एक क्लास ही पाई जाती है, कौन सी, साइक्लोस्टोमा। एग्नेथा में सिर्फ एक क्लास है। फिर जो गनेथोस्टोमा है ये डिवाइड होता है और में किस किस में, पिसेस में और टेट्रापोडा में। पिसेस और टेट्रापोडा ये सुपर क्लास हैं। ठीक, पिसेस जिनमें फिन्स पाई जाएगी, टेट्रापोडा जिनमें लिम्ब प्रेजेंट होगा। तो फिर पिसेस का भी जो है इसमें दो क्लास होती है, कौन सी, कॉन्ड्रिक्थीज और ओस्टिक्थीज, कार्टिलेजिनस फिश और बोनी फिश। और फिर टेट्रोपोडा में जो है वो चार क्लास होंगी, कौन कौन सी होंगी, एम्फीबिया, Reptiles, एव्स, मैमल। जिनमें एम्फीबिया, Reptiles जो हैं ये कैसी हैं, फिश भी को भी मिला लें तो ये पोइकिलोथर्मल एनिमल है, ठीक, कोल्ड ब्लडेड एनिमल है। तो अब पता चल गया ना सुपर क्लास क्या है, सब फाइलम क्या है। ठीक, तो अब आइए हम आगे इनका जो है कैरेक्टरिस्टिक देखते हैं Reptiles का।
तो सबसे पहला हैबिटाट इनका कैसा होता है, जो मोस्टली हैं वो कैसे होंगे, टेरेस्ट्रियल होते हैं, ठीक। बट जो कुछ हैं वो एडाप्ट हैं एक्वेटिक के लिए भी। तो इनमें मोस्टली कैसे हैं, टेरेस्ट्रियल हैं। कुछ जो इनके एनिमल हैं वो कैसे एडाप्ट हैं, वो एक्वेटिक में भी रह सकते हैं, लेकिन हमेशा के लिए नहीं, थोड़े टाइम के लिए जाते हैं फिर आ जाते हैं। तो जैसे एक्वेटिक वालों को देख लीजिए, खासकर आप Turtle, ये मेनली अडॉप्ट है एक्वेटिक के लिए, ठीक। फिर आएगा Tortoise. अब आप कहोगे यार Turtle Tortoise दोनों अलग होते हैं क्या? हाँ, दोनों अलग होते हैं। कैसे अलग होते हैं? जो Turtle होता है उसके ऊपर जो हार्ड सेल जो पाई जाती है ना, जिसमें वो अपना मुंह छुपाता है, वो सॉफ्ट होता है और फ्लैट होता है, जिसलिए वो स्विम करने में अडाप्ट है। लेकिन जो Tortoise होता है वो राउंडेड हार्ड सेल उसके ऊपर होती है, ठीक। और इनमें दोनों में अंतर क्या है? और अंतर क्या है? Turtle जो है वो अपना मोस्ट ऑफ टाइम कहाँ पे बिताता है? वाटर में बिताता है। लेकिन Tortoise जो है वो अपना मोस्ट ऑफ टाइम कहाँ स्पेंड करता है? लैंड पे करता है। और क्या है, Turtle जो है वो ओमनीवोरस होता है, लेकिन Tortoise जो है वो वेजिटेरियन होता है। ज़्यादा डिटेल के लिए अगर आपको दोनों में अभी भी कंफ्यूजन हो तो यहाँ पे डायग्राम है, आप अच्छे से दोनों का देख लीजिए क्या क्या फीचर है। I hope कि अब आप Turtle और Tortoise में नहीं कंफ्यूज होंगे, ठीक। और Alligator हो गए, crocodiles हो गए, ये भी जो हैं ये भी एक्वेटिक प्लस टेरेस्ट्रियल में अडाप्ट हैं, ठीक। अब आइए देखते हैं Reptiles का एक और फीचर देखते हैं। इसकी जो बॉडी होती है वो कैसे कवर्ड होती है, कैसी स्किन से? ड्राई स्किन और cornified skin. Cornified का मतलब कि कोन जैसी हार्ड स्किन, कोन, कोन की शेप में, जैसे आप यहाँ पे डायग्राम में देख सकते हैं, ऐसे पिन जैसे नोक होती है ना सुई की, समथिंग ऐसे, तो ये हार्ड स्किन ऊपर होती है, ड्राई और cornified skin. और इनमें epidermal scales भी प्रेजेंट होगी। स्केल्स को और क्या कहते हैं, scutes भी बोलते हैं, ठीक। तो स्केल भी जो है वो हार्ड स्किन ही है, ठीक। स्केल्स जो है ये भी हार्ड आउटर स्किन ही है। अब इनमें जो एक और फीचर है वो कैसा है, external ear जो होता है हमारा, जो बाहर का पिन्ना है, ये जो है इनमें नहीं प्रेजेंट होता। External ear absent होती है, तो फिर इनके कान कौन रिप्रेजेंट करेगा? जो Tympanum है वही इनका कान रिप्रेजेंट करता है, ईयर रिप्रेजेंट करता है। अब Tympanum क्या है, जैसे अपने में टिम्पैनिक मेम्ब्रेन होती है ना, ईयर ड्रम जिसको बोलते हैं, तो यहाँ से इनका कान शुरू होता है, तो Tympanum को ही हम ईयर मानते हैं।
फिर देखते हैं जिनमें लिम्ब प्रेजेंट होगी, जैसे सांप में लिम्ब नहीं होती ना, तो जिनमें लिम्ब होगी वो कैसे होंगे, उनमें टॉप टू पेयर्स, पेयर्स होंगे। कौन कौन से? दो फोर लिम्ब होंगे, दो हाइंड लिम्ब होंगे। ध्यान रखना है स्नेक में जो है लिम्ब एब्सेंट होती है। ठीक, अब सर्कुलेटरी सिस्टम देख लेते हैं, इससे बहुत सारा क्वेश्चन बनता है। तो Reptiles में जो मेनली है three-chambered हार्ट पाया जाता है। अब ये तो आप बता लोगे, ठीक, लेकिन आपको क्वेश्चन फंसाएगा कहाँ पे? क्वेश्चन आपको फंसाएगा कि कितने एट्रियम कितने वेंट्रिकल होते हैं। तो तीन चैम्बर्ड है तो दो तो जो हैं वो एट्रियम होंगे, वेंट्रिकल एक होगा। ठीक, अब इसमें भी Biology है तो एक्सेप्शन बिना कैसे काम चले, तो एक्सेप्शन भी ध्यान रखो चैम्बर्ड का। Crocodile पता है ना, Crocodile में फोर चैम्बर हार्ट होता है। तो अब बताओ एट्रियम वेंट्रिकल का क्या हाल होगा, दो एट्रियम और दो वेंट्रिकल इसमें होंगे, ठीक, जैसे अपने में होता है। और इनका सर्कुलेटरी सिस्टम कैसा है, क्लोज टाइप। जनरली अब आगे सारे हायर ऑर्गेनिज्म के क्लोज टाइप ही है, ठीक, तो इसमें आपको कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। अब ये एनिमल कैसे हैं, पोइकिलोथर्मल हैं। पोइकिलोथर्मल का मतलब क्या हुआ, cold blooded animal. Cold blooded animal का मतलब क्या होता है कि they can not maintain their internal temperature, inter, internal body temperature ये अपना मेंटेन नहीं कर सकते। तो इसका मतलब क्या होगा कि इनमें हीमोस्टेसिस एब्सेंट होगी। जैसे हमारा टेम्परेचर है वो 36 समथिंग रहेगा हमेशा, चाहे हम साइबेरिया ही चले जाएं, लेकिन इनमें ऐसा नहीं है। इनका एक्सटर्नल एनवायरनमेंट के हिसाब से इनका टेम्परेचर बॉडी का भी उसी के तरह मैच करता है, इनका कांस्टेंट नहीं होता। ठीक, अब आप ध्यान रखो पोइकिलोथर्मल एनिमल कौन-कौन से होते हैं, तो तीन, कौन-कौन से, फिशेस, एम्फीबिया, Reptiles. ठीक, तो आप पोइकिलोथर्मल से आपसे क्वेश्चन गलत नहीं होना चाहिए। फिर जो जैसे अभी हमने स्नेक की बात की, इसमें लिम्ब एब्सेंट होता है, और जो लिजार्ड होता है इनमें जो है जो स्केल्स अभी आपको बताया ना, हार्ड स्किन की कवरिंग जो आउटर होती है, ये क्या करते हैं, सेड करते हैं। सेड मतलब कि जब कुछ टाइम के बाद, कुछ सर्टेन टाइम के बाद ये जो अपना स्केल्स है ये चेंज करते हैं, तो बाहर वाली कहाँ गई, उसको रिमूव कर देते हैं, तो नई जो है फिर से रीजनरेट हो जाएगी इनमें। ठीक, तो शेडिंग किस में पाई जाएगी, स्केल की शेडिंग किस में होगी, स्नेक और लिजार्ड में। फिर आइए देखते हैं इनका रिप्रोडक्टिव सिस्टम देख लेते हैं।
ये कैसे हैं? डायोसियस एनिमल है। डायोसियस का मतलब क्या हुआ कि सेक्सेस आर सेपरेटेड। फिर इनमें Fertilisation बहुत इंपॉर्टेंट है। Fertilisation कैसा होगा? इनमें internal होगा। और जो एक्वेटिक एनिमल होते थे एम्फीबिया वगैरह, उनमें कैसा होता था? उनमें एक्सटर्नल मेनली होता था, लेकिन इनमें जो है internal होगा। डेवलपमेंट कैसा होगा? डा-, डायरेक्ट डेवलपमेंट होगा, मतलब इनमें लार्वल स्टेज नहीं पाई जाएगी। और ये कैसे हैं? oviparous हैं। oviparous का मतलब आपको पता ही होगा कि ये एग लेइंग करने वाले एनिमल हैं। फिर डाइजेस्टिव सिस्टम इसका बता दो, कंप्लीट टाइप होता है। कंप्लीट टाइप का मतलब क्या हुआ कि इनमें दो ओपनिंग प्रेजेंट होंगी, कौन कौन सी? माउथ और एनस। तो इनका डाइजेस्टिव सिस्टम कंप्लीट टाइप होता है। जनरली हा-, सारे हायर ऑर्गेनिज्म में जब आप देखोगे तो कंप्लीट टाइप ही होगा। फिर रेस्पिरेटरी सिस्टम देख लेते हैं, तो रेस्पिरेटरी ऑर्गन इनका कौन सा होगा? लंग होगा। तो अब लंग में भी नंबर में कभी-कभी कंफ्यूज करता है, तो मोस्टली इन सब में दो लंग पाए जाएंगे, ठीक। लेकिन जो स्नेक होता है उसमें एक ही लंग पाया जाता है। तो इनका रेस्पिरेटरी ऑर्गन जो है वो लंग है और मोस्टली दो होता है, लेकिन स्नेक में एक ही लंग होता है। फिर एक्सक्रेटरी सिस्टम बता दो, तो इनमें कैसी किडनी पाई जाती है? किडनी तो आप बता दोगे, ऑर्गन इनका एक्सक्रेटरी ऑर्गन कौन सा होगा? किडनी होगा, लेकिन कौन सा किडनी होगा? मेटानेफ्रिक, ध्यान रखिएगा, ठीक। अब इनमें जो एक्सक्रेटरी प्रोडक्ट है वो कौन कौन से होंगे? तो मेनली तो यूरिक एसिड होता है, लेकिन अमोनिया भी होता है। तो अमोनिया उन Reptiles में होगा, अमोनिया जो है वो लिक्विड के फॉर्म में होता है, ठीक। तो उन Reptiles में होगा that drink a lot of water. तो वाटर में कौन से रेप्टाइल जाते हैं? जैसे Crocodile, Alligator. तो उनका एक्सक्रेटरी वेस्ट क्या होगा? अमोनिया होगा, ठीक। और फिर जो मेन इनका एक्सक्रेटरी वेस्ट है जो मोस्ट ऑफ Reptiles में होता है वो कौन सा है? वो यूरिक एसिड है। तो यूरिक एसिड उन Reptiles में होगा that need to conserve water, जिनको वाटर कंजर्व करना है, ठीक। तो फिर यूरिक एसिड किस फॉर्म में होगा? पेस्ट के फॉर्म में होगा, ठीक, क्योंकि इन्होंने वाटर को कंजर्व करना था इनको, तो ये ज़्यादा वेस्ट नहीं निकाल सकते ना वाटर के फॉर्म में, लिक्विड के फॉर्म में, तो ये पेस्ट जैसा होगा यूरिक एसिड जो है, ठीक। और जो मेनली लैंड पे रहते हैं, इंटायरली हमेशा जनरली लैंड पे हैं, उनमें यूरिक एसिड रिलीज होगा। तो उसका एग्जाम्पल क्या हो जाएगा? उसका एग्जाम्पल हो जाएगा लिजार्ड।
ठीक, अब हम आगे देख लेते हैं एग्जाम्पल जो है इनके एग्जाम्पल्स Reptiles के। नाउ हम देख लेते हैं एग्जाम्पल्स ऑफ Reptiles. ठीक, तो यहाँ पे आप एनसीईआरटी का डायग्राम भी देख सकते हैं। तो जो Chelone है ये क्या है, इसको बोलते हैं ग्रीसीन सी Turtle. ये Turtle है, Tortoise नहीं है। ठीक, तो Turtle में क्या अंतर था, इसमें जो सॉफ्ट सेल होगी, ठीक, जो सेल है इसकी आउटर ऊपर की जो कवरिंग है वो सॉफ्ट होगी, और ये अपना मोस्ट ऑफ टाइम कहाँ स्पेंड करेगा, वाटर में। ठीक, तो और ये ओमनीवोरस होता है। फिर हम देख लेते हैं Testudo, ये है Tortoise, इसमें जो ऊपर का सेल है वो हार्ड होगी, ठीक, और राउंड होगी, जैसे अभी आपको हमने पहले बताया ना कि आप दोनों में डिफरेंस देख सकते हैं। और ये जो अपना मोस्ट ऑफ टाइम कहाँ स्पेंड करेगा, ये लैंड में मोस्ट ऑफ टाइम अपना स्पेंड करता है, और ये वेजिटेरियन होता है। फिर देख लेते हैं Chameleon. Chameleon को और क्या कहते हैं, कॉमन नेम भी ध्यान रखिएगा, ठीक, कॉमन नेम भी जरूरी है इनके नाम के साथ। तो Chameleon को क्या कहते हैं, Tree lizard कहते हैं। इसमें जो है पिगमेंट ग्लैंड होती है इसकी स्किन पर, उसको क्या बोलते हैं, क्रोमेटोफोर। क्रोमेटोफोर जो है वो पिगमेंट ग्लैंड है जो स्किन में होती है, और किस चीज में हेल्प करती है, कैमोफ्लेज में। ये अपना कलर चेंज कर लेते हैं अपने इन्वायरमेंट के हिसाब से, ठीक, जैसे लीफ ग्रीन है तो ये अपना कलर ग्रीन कर लेंगे छुपने के लिए, ठीक, प्रीडेटर से। फिर एक देख लेते हैं Calotes, जो है वो Garden lizard है, वो मेनली ग्रासेस में छुपा रहता है, ठीक। Calotes जो है वो Garden lizard है। तो Tree lizard Garden lizard में कंफ्यूज मत होइएगा। फिर जो है जो सबसे कॉमन है जिसको हम सब ने देखा है अपने घरों के दीवालों में, वो कौन सा है, Hemidactylus Wall lizard, जो कि गर्ल्स के लिए मोस्ट डेंजरस क्रिएचर है, ठीक, जिसको देख के सब डर जाते हैं जनरली, घर की दीवार में होता है, तो उसका नाम भी ध्यान रख लीजिए, Hemidactylus Wall lizard. तो आप इससे भूलोगे नहीं इस कहानी से कि most dangerous creature for girls, <laughs> joke था, ओके। फिर देख लेते हैं Crocodilus. Crocodiles, इसमें क्या एक एक्सेप्शन था, इसमें जो है हार्ट जो है वो च-, four-chambered होता है, अदर Reptiles में three-chambered ही होता है। तो इसमें दो एट्रियम दो वेंट्रिकल होंगे, लेकिन अदर में कैसा होता था, दो एट्रियम एक वेंट्रिकल, और Alligator हो गया। फिर देख लेते हैं और क्या होगा, स्नेक। स्नेक को कैसे भूल सकते हैं, तो स्नेक में भी एग्जाम्पल बता दो इनके। नाजा नाजा, वो पावधारिया वाला सॉन्ग नहीं, नाजा नाजा साइंटिफिक नेम है कोबरा का।
ठीक, और बंगारुस करैत जिसको बोलते हैं, और वाइपेरा वाइपर। अब इनमें जो टॉक्सिन ध्यान रख लीजिएगा, जो नाजा नाजा कोबरा होता है उसमें न्यूरोटॉक्सिन होता है, जो वाइपर होता है उसमें हीमोटॉक्सिन होता है। तो नाजा नाजा वाला पेशेंट को पैरालाइज कर देता है, ठीक, और ये जो है ये हीमोटॉक्सिन है। तो कोबरा काटने से ब्रेन डैमेज होता है और वाइपर से ब्लड में प्रॉब्लम।